देने का भी तो दिल बड़ा होना चाहिए, सिर्फ लेने के लिए ही पाँच सीट चाहिए। लोकसभा में सत्रह, एमपी में हमको एक सीट मिली। अब विधानसभा में दस में से पाँच चाहिए तो महाराष्ट्र में हमको पच्चीस सीट दे दें, हम पाँच दे देंगे। आपकी मांग वो होनी चाहिए जिससे कि आप जीत सको। समाजवादी पार्टी हरियाणा में Congress को जीतते देखना चाहती थी। क्या Congress ने ऐसी रणनीति बनाई जिससे जीत हो सके? क्या हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष से उन्होंने प्रचार के लिए कहा? Congress सिर्फ और सिर्फ एकला चलो की राजनीति करना चाहती जिससे नुकसान होता है। आप सत्रह सीटों का जो लोकसभा में Congress ने दिया है वो उठा के देख लो, किसको दिया है टिकट और क्यों इस तरह का परिणाम आया, और जो जीते हैं वो कौन लोग हैं, किन परिस्थितियों में वो जीत गए। दीपेंद्र हुड्डा को ये बयान देने की क्या ज़रूरत थी कि समाजवादी पार्टी का हरियाणा में कुछ नहीं है? इस तरह कमलनाथ जी को क्या ज़रूरत थी बोलने की? आप ना गठबंधन करो, आप सीटें ना दो, वो अपनी जगह बात है, लेकिन अनावश्यक बयान नहीं देना चाहिए। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है कि हमारा इंडिया गठबंधन बना हुआ है, वो है, बना रहेगा, इसलिए उस पर कोई सवाल जवाब नहीं।
तो इंडिया गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर, चुनाव को लेकर के अभी बहुत कुछ क्लियर नहीं हुआ है। कहा जा रहा है कि भाई अभी हुआ की स्थिति है, पता नहीं क्या होगा। अब एक तो Congress कह रही है कि भाई हमें पाँच सीट चाहिए।
दस ले लें, मैं तो ये बात कहता हूँ, देने का भी तो दिल बड़ा होना चाहिए, सिर्फ लेने के लिए ही पाँच सीट चाहिए। लोकसभा में सत्रह, एमपी में हमको एक सीट मिली। अब विधानसभा में दस में से पाँच चाहिए तो महाराष्ट्र में हमको पच्चीस सीट दे दें, हम पाँच दे देंगे। अभी तो छः आई हैं, ज़्यादा होगा तो हम राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से रिक्वेस्ट कर लेंगे कि एक सीट घटा दीजिए, Congress को दे दीजिए, लेकिन महाराष्ट्र में हमें पच्चीस सीट Congress दे दे, चुनाव तो वहाँ भी होने वाले हैं। तो ये बातें महत्वपूर्ण नहीं है। आपकी मांग वो होनी चाहिए जिससे कि आप जीत सको। समाजवादी पार्टी हरियाणा में Congress को जीतते देखना चाहती थी। क्या Congress ने ऐसी रणनीति बनाई जिससे जीत हो सके? क्या हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष से उन्होंने प्रचार के लिए कहा? क्या हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व से उन्होंने कोई ऐसी बात रखी जिससे कि चुनाव और आसानी से जीता जा सके? Congress सिर्फ और सिर्फ एकला चलो की राजनीति करना चाहती जिससे नुकसान होता है। समाजवादी पार्टी ने अपने आप को बैकफुट पे किया। बहुत सारे जो हमारे कैडर वोट थे उनके टिकट काटे, उनको बैक लाइन में रखा, हमने अन्य लोगों को जोड़ा, तब जाके जीते। आप सत्रह सीटों का जो लोकसभा में Congress ने दिया है वो उठा के देख लो, किसको दिया है टिकट और क्यों इस तरह का परिणाम आया, और जो जीते हैं वो कौन लोग हैं, किन परिस्थितियों में वो जीत गए। ये Congress को सोचना पड़ेगा। आ, ये राष्ट्रीय नेतृत्व तय करेगा कि किस दल को कितनी सीटें मिलेंगी, और वो Congress का राष्ट्रीय दल होगा और हमारी पार्टी का राष्ट्रीय नेतृत्व होगा, वो सब मिलकर तय कर लेंगे। और राज्य लीडरशिप को सचेत रहना चाहिए, मेरा ये मानना है। जैसे महाराष्ट्र में हमारी भी लीडरशिप है, हमारे भी विधायक हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष, लेकिन आपने कोई ऐसा बयान नहीं सुना होगा उनके मुंह से। उनका अपना मानना है कि हमारा राष्ट्र नेतृत्व जो चाहेगा वो उनसे बात करके हमको सीट देगा, वो हम लड़ेंगे। Congress के अंदर नंबर बढ़ाओ पॉलिटिक्स होती है, पत्र लिख देंगे, चिट्ठी लिख देंगे, बयान दे देंगे, जिस बयान का कोई मतलब नहीं। सपोज मैं कहता हूं कि दीपेंद्र हुड्डा को ये बयान देने की क्या ज़रूरत थी कि समाजवादी पार्टी का हरियाणा में कुछ नहीं है, कोई ज़रूरत थी कहने की क्या? इस तरह कमलनाथ जी को क्या ज़रूरत थी बोलने की? आप ना गठबंधन करो, आप सीटें ना दो, वो अपनी जगह बात है, लेकिन अनावश्यक बयान नहीं देना चाहिए। तो ये बात सोचनी पड़ेगी, तभी गठबंधन कंटिन्यू रहता है।
लेकिन अभी अब ये कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र हरियाणा की जो बात थी वहाँ पे जो Congress की तरफ से जिस तरीके का रुख रहा उस तरीके का भी चुनाव में यूपी में समाजवादी पार्टी का भी रहेगा Congress के प्रति।
हम लोग बड़े दिल के लोग हैं और हम लोग आदरणीय नेताजी के बताए रास्ते पे चलने वाले लोग हैं। और जिसने आदरणीय नेताजी से राजनीति सीखी है या उनकी सरपरस्ती में राजनीति की है, वो छोटे दिल से राजनीति नहीं करता है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पूरे देश में सबसे दरिया दिल, बड़े दिल के राजनेता हैं और उन्होंने हमेशा जिससे गठबंधन किया उसको लाभ हुआ है। उठा के देख लीजिए 2017 से लेके और 2024 तक पूरा उठा के ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए, जिसने हमसे गठबंधन किया उसको लाभ मिला है। वो प्रासंगिक हो गया, वो भारतीय राजनीति में उसकी पूंछ होने लगी। संजय निषाद का नाम उठा के देख लीजिए, क्या थे, कुछ थे क्या? समाजवादी पार्टी के सिंबल से उनके बेटा सांसद बनते हैं और इसके बाद वो मंत्री और सांसद और एमएलसी सब कुछ हो गए। तो समाजवादी पार्टी घाटे का सौदा नहीं है। ये बात हमारे सामने जितने भी दल हैं उनको ये सोच के बात करनी चाहिए और हमारे नेता जैसा नेता हिंदुस्तान में किसी दल का नहीं। आप एक सीट देने में सोचते हैं, समझते हैं, प्रदेश की लीडरशिप में उलझ जाते हैं। समाजवादी पार्टी ने सत्रह सत्रह लोकसभा की सीटें दी और सत्रह में हमने गठबंधन किया था तो सौ सौ सीटें आपको दी, सवा सौ सीटें दी। क्या कोई बड़ा दिल करके राजनीतिक दल हमको दे पाएगा? महाराष्ट्र में मैंने पच्चीस सीटें ही मांगी हैं, क्या दे पाएंगे?
क्या उपचुनाव को लेकर के हम ये कह सकते हैं कि दस सीटों पर समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ रही है या जो भी बात बनेगी, लेकिन रिजल्ट क्या रहेगा? बस एक सवाल।
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है कि हमारा इंडिया गठबंधन बना हुआ है, वो है, बना रहेगा, इसलिए उस पर कोई सवाल जवाब नहीं। निश्चय ही इंडिया गठबंधन मजबूती के साथ bjp से लड़ता रहेगा। समाजवादी पार्टी bjp को हराने के लिए काम कर रही है, हम चुनाव लड़ने के लिए काम नहीं कर रहे हैं। हमारे समीकरण वो हैं जो पीडीए के लोगों को सशक्त करें, क्योंकि इस देश में सबसे ज़्यादा वोट अगर किसी का है वो पीडीए समाज का है, पिछड़े का, दलित का, अल्पसंख्यक का, अगड़ों का, आधी आबादी का, आदिवासियों का। उनको समाजवादी समाहित करना चाहते हैं, उनको उनके हक अधिकार को आगे बढ़ाना चाहते हैं। इसलिए समाजवादी पार्टी पीडीए को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से कटिबद्ध है, प्रतिबद्ध है। हम आशातीत हैं इस बात को लेके कि Congress भी इस पे काम करेगी।
हरियाणा का चुनाव को कोई असर नहीं होगा उत्तर प्रदेश में?
नहीं, हम हम बदले की भावना से कोई काम नहीं करते। हम सदैव चाहते हैं कि bjp हारे, वो सांप्रदायिक शक्तियों के रूप में बंटवारे की राजनीति करने वाले पिछड़े दलितों को उनका हक खाने वाला दल है, उसको हम हराना चाहते हैं।
हम दूसरी बात कर रहे हैं मनोज जी, हरियाणा का रिजल्ट का उत्तर प्रदेश में कोई असर नहीं पड़ेगा सत्ताईस में?
उसका क्या असर पड़ना, अभी उपचुनाव का रिजल्ट सामने आ जाएगा। आप 27 की बात बात को करिएगा, उपचुनाव में देख लीजिएगा कैसे हराएंगे। और 27 में तो जा रहे हैं योगी जी, कोई भी प्रयास करके देख ले। समाजवादी जब लड़ते हैं तो हराने के लिए लड़ते हैं और इसके बहुत सारे उदाहरण हैं। नेताजी ने पता नहीं कौन कौन सी लहर को कौन कौन सा लहरा बना दिया था और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने 400 पार को 200 के आसपास ख़त्म कर दिया। इसलिए हम लोग लड़ाई संघर्ष की, अधिकारों की लड़ते हैं। जनता हमारे साथ है।
ये थे समाजवादी पार्टी प्रवक्ता Manoj Yadav जी, आज इनका कहना है कि उपचुनाव में समाजवादी पार्टी दसों सीटों पर जीत हासिल करेंगे, इंडिया गठबंधन है और रहेगा। रंजीत यादव, LokmatHindi, लखनऊ।